कल अचानक 10 से 12 मैसेज Pawan Singh के फैंस का, कुछ खेसारी फैंस का मैसेज आया। सभी बोल रहे हैं कि जानते हैं भैया, पवन भैया के फिल्म के साथ ऐसा हुआ है, गलत व्यवहार हो रहा है, Pawan Singh को नीचा दिखाया जा रहा है। मैंने बोला ऐसा क्या हो गया मेरे भाई? तो न्यूज़ मैंने सुना, उसके बाद मैं जांच पड़ताल किया क्या सच्चाई है क्या नहीं, और उसके बाद बिना मैनिपुलेशन के, बिना मिलावट के आप तक न्यूज़ परोसने के लिए आ गया। नमस्कार, मेरा नाम dayashanker ojha है, आप देख रहे हैं take2bhojpuri चैनल। देखो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और भरोसा करते हो तो यह याद रखना कि आप सच्चाई ही देखोगे। यहाँ पे बिना मिलावट की न्यूज़ दिखाया जाता है। ऐसा नहीं है कि हम खेसरिया के चमचे हैं, हम पवनवा के चमचे हैं। ऐसा जो तुम लोग लिखते हो कि तू तो खेसरिया का चमचा है, कोई लिखता है तू तो पवनवा का चमचा है, तो यहाँ ना चमचा बेलचा कोई किसी का नहीं है, ना किसी का चाटा चाटे नहीं होता है। बिल्कुल सच्चाई वाला न्यूज़ आप तक परोस के दिया जाता है। देखो, Pawan Singh का फिल्म अच्छा कलेक्शन कर रहा था, Pawan Singh धीरे धीरे मार्केट पकड़ रहे थे। फिल्म लग रहा था कि नहीं अब Sangarsh 2 के साथ एकदम नेक से नेक मिलाएगा, शोल्डर से शोल्डर मिलाएगा, बोलते नहीं है कंधा से कंधा मिला लेना, ईंट से ईंट बजा देना, तो वैसा ही कुछ होने वाला था। लेकिन उससे पहले एक धक्का लग गया, Pawan Singh के फिल्म को हटा दिया गया है सिनेपोलिस पटना से। सिनेपोलिस पटना का बहुत सारा वीडियो भी आया था, अच्छा खासा रिस्पॉन्स था, हाउसफुल भी चल रहा था, लेकिन क्यों हटाया गया? Pawan Singh के फैंस का क्वेश्चन है। क्या Pawan Singh के फिल्म के साथ हो रही है साजिश? आखिर Pawan Singh का फिल्म जब चल रहा था तो क्यों हटाया गया, ये क्वेश्चन है। और उसी side by side khesari lal ji का आ, सिनेपोलिस में Sangarsh 2 को लगा दिया गया है स्पेशल रिक्वेस्ट पे। ऐसा कहा गया है कि सिनेपोलिस के जो मालिक थे पटना, पटना वाले, तो उन्होंने कहा कि खेसारी जी के फिल्म को कम से कम 3-4 जगह लगाया गया है सिनेपोलिस जहाँ जहाँ है, और पटना में चल रहा है, Pawan Singh का फिल्म को हटा दिया गया है, जो कि बहुत बुरी खबर है। तो क्या Pawan Singh का फिल्म नहीं चला है सिनेपोलिस में? क्या Pawan Singh के फिल्म ने जैसा शोर हो रहा था, बिजनेस अच्छा किया, अच्छा किया, नहीं किया है? क्या Pawan Singh ने जानबूझ के अपना फिल्म को हटवा लिया? आपको क्या लगता है? आप कमेंट में आंसर जरूर कीजिएगा। लेकिन मेरे हिसाब से भी इसे भी आप नेगेटिव तरीके से ना लें, क्योंकि Pawan Singh के फिल्म 7 दिन तक सिनेपोलिस में टिकी है, तो ये एक अच्छी न्यूज़ है Bhojpuri के लिए। अब ये देखना होगा कि khesari lal जी की फिल्म कितने दिन तक सिनेपोलिस पटना में टिकती है। और आपका क्या विचार है इस वीडियो के बारे में, कमेंट जरूर करें। आप कमेंट करेंगे, आपका कमेंट हम पढ़ते हैं। और हमेशा याद रखना, जो भी देख रहे हो सच्चाई देख रहे हो, बिना मिलावट के, बिना कुछ मिक्सिंग के। इसीलिए मेरे वीडियो को आप देखते हो और मुझ पर भरोसा करते हो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।